Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. आज हम बात करने वाले हैं Integrated Pest Management के बारे में, that is IPM। हम जानते हैं कि ग्रीन रिवॉल्यूशन से लेकर अभी तक हम बहुत सारे केमिकल फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स का यूज़ करते आ रहे हैं। जब हमने इसकी शुरुआत की थी तब तो हमारे प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी में काफ़ी इंक्रीमेंट था, पर आज इसके रिजल्ट्स हमारे सामने आ रहे हैं। आज धीरे-धीरे हमारे सॉइल की फर्टिलिटी कम हो रही है, पेस्ट में रेजिस्टेंट पावर बढ़ रही है। जब हम पहले बहुत कम क्वांटिटी में केमिकल पेस्टिसाइड्स का यूज़ करते थे, वहीं पर आज इसकी क्वांटिटी काफ़ी बढ़ गई है। साथ ही human health, animals, birds, crop physiology और एनवायरनमेंट के ऊपर भी इसके एडवर्स इफेक्ट देखे जा रहे हैं। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आज हर देश की सरकारें इंटीग्रेटेड अप्रोच को बढ़ावा दे रही है। देखिए, कंट्रोल और मैनेजमेंट दो अलग-अलग चीज़ें होती हैं। हम पेस्ट को कभी भी पूरी तरह से कंट्रोल या ख़त्म नहीं कर सकते, पर सही मैनेजमेंट करके हम उसको रिड्यूस या मिनिमम ज़रूर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं Integrated Pest Management के बारे में। तो हम हमारी वीडियो शुरू करते हैं, पर उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे IPM के बारे में कि IPM क्या होता है। उसके बाद हम बात करेंगे टूल्स और Components of IPM। देखिए फ्रेंड्स, IPM की डिटेल स्टडी करने से पहले या IPM के टूल्स पढ़ने से पहले हमें IPM के बारे में पता होना चाहिए कि IPM एग्जैक्टली क्या होता है, क्या इसकी डेफिनेशंस है, क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स है, है ना। हर चीज़ के ऑब्जेक्टिव होते तो IPM के क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, IPM की क्या स्कोप है, IPM के क्या एडवांटेजेस है और साथ ही IPM के क्या डिसएडवांटेजेस है। तो इन सभी टॉपिक्स पर भी हमने एक वीडियो बनाया है जिसकी लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप वहां से जाके इन सभी पर आप पहले देखेंगे, तभी आपको इसके आगे के जो प्रैक्टिसेस है, आगे की जो मेथड्स है वो काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आएगी। ठीक है, तो आगे हम देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से टूल्स आज इस बार हम कवर करने वाले हैं। तो आज हम देखेंगे इसमें कल्चरल मेथड्स क्या होता है, mechanical methods, physical method, biological method, host resistance method, behavioural method, genetic biotechnological method, regulatory legal method और Chemical Method. तो इन सभी प्रैक्टिसेस और मेथड्स को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम बात करेंगे IPM के बारे में, थोड़ा ब्रीफ इसका डिस्कशन करेंगे IPM क्या होता है, फिर हम बात करेंगे कि IPM के क्या-क्या टूल्स होते हैं। हम IPM का फुल फॉर्म जानते हैं क्या होता है, Integrated Pest Management. हम ये भी जानते हैं कि धीरे-धीरे पेस्ट की पॉपुलेशन क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, पेस्ट में रेजिस्टेंस पावर भी क्या हो रहा है, धीरे-धीरे बढ़ रहा है। तो पेस्ट को केमिकल पेस्टिसाइड से डायरेक्टली यूज ना करते हुए जब हम microbial, mechanical, behavioural, biological, cultural, host plant resistance और केमिकल, इन सभी मेथड्स का एक साथ यूज करते हुए जब हम पेस्ट को कंट्रोल करते हैं तो उसे कहते हैं Integrated Pest Management. देखिए नाम में ही आ गया इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड मतलब एक साथ, है ना। जब हम एक साथ सभी मेथड्स का यूज करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, Integrated Pest Management. ओके, अब हम देखते हैं कि Integrated Pest Management के कितने क्या टूल्स होते हैं और कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। तो देखिए सबसे पहले आती है इसमें cultural methods, mechanical method, physical method, biological control method, है ना। और कौन-कौन सी मेथड आती है इसमें, आती है हमारा host plant resistance method, behavioural method, genetic biotechnology method, regulatory legal control method और लास्ट में आता है Chemical control. देखिए ऐसा नहीं होता है कि Integrated Pest Management में हम बिल्कुल ही केमिकल का यूज नहीं करते हैं, हम यूज करते हैं पर एट द एंड में, ठीक है, हमको सभी चीज़ों का लेके साथ में चलना होता है और सभी चीज़ों का यूज़ करना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे Cultural Method की। Cultural Method में क्या होता है, देखिए Cultural Method का मतलब होता है कि जो हम फार्म में प्रैक्टिसेस यूज़ करते हैं, जो भी हमारी फार्मिंग प्रैक्टिसेस हैं, जब हम उसमें थोड़े से चेंजेस लाते हैं, ठीक है, ताकि हम पेस्ट को कंट्रोल कर सकें, तो उसे हम कहते हैं Cultural Method. अब हम आगे देखते हैं कि इसमें और कौन-कौन से पॉइंट्स को इंक्लूड किया जाता है। Cultural Method में सबसे फर्स्ट मेथड है हमारे पास क्रॉप रोटेशन। देखिए हम जानते हैं कि जब हम क्रॉप का रोटेशन करते हैं या एक क्रॉप के बाद दूसरी क्रॉप लगाते हैं, तो जो पहली वाली क्रॉप में हमारा पेस्ट प्रेजेंट होगा वो सेकेंड क्रॉप में अटैक नहीं कर पाएगा और इसके थ्रू हम पेस्ट को क्या कर पाएंगे, कंट्रोल कर पाएंगे या उसको हम मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। सेकेंड है सैनिटेशन और destruction of crop residues and weeds. देखिए क्या होता है कि जब तक हमारी मेन क्रॉप है, है ना, तब तक तो क्या रखता है हमारा पेस्ट उस मेन क्रॉप में रहेगा, पर जैसे ही हमने इस क्रॉप को हार्वेस्ट कर लिया तो वो पेस्ट कहाँ चले जाता है, वीड्स में चले जाता है या बचे हुए क्रॉप रेसिड्यूज में चले जाएगा। बट पॉइंट is अगर हम उस वीड्स को ही डिस्ट्रॉय कर दे तो, तो जब हम उस क्रॉप रेसिड्यूज और वीड्स को ही पूरी तरीके से ख़त्म कर देते हैं तो जो इंसेक्ट है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो जो आगे हमारी आने वाली जो भी हम क्रॉप लगाने वाले हैं वो क्या होती है, पेस्ट के अटैक से बच जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम अपने पेस्ट को को कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए जैसे spotted bollworm in cotton और लीफ रोलर, ये क्या करते हैं, पहले तो कॉटन में रहते हैं पर बाद में ये अपना होस्ट किसको बना लेते हैं, वीड्स को। तो अब हमें क्या करना होगा कि हम वीड्स को ही डिस्ट्रॉय कर दें, ठीक है। नेक्स्ट है प्लोइंग और कल्टीवेशन ऑफ सॉइल। देखिए क्या होता है, जब समर डीप्लोइंग करते हैं तो हम क्या करते हैं कि जो सॉइल में अगर कोई भी इंसेक्ट है, कोई भी एग लेइंग इंसेक्ट है, तो क्या करते हैं, जब हमने डीप प्लोइंग करी तो वो डायरेक्ट सन के कांटेक्ट में आ गया, तो वो डायरेक्ट सन के कांटेक्ट में आ गया तो वो इतनी धूप पड़ती है, इतनी गर्मी होती है कि वो मर जाता है। तो इस तरीके से भी हम पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। ये मेनली किसके लिए होता है, हेरी कैटरपिलर, कट वर्म्स और वाइट ग्रम्स के लिए ये मेथड को रिकमेंडेड किया जाता है, ठीक है। इस मेथड से हम ग्रास हॉपर्स के एग्स को क्या कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ठीक है। जो भी फील्ड बर्न में ग्रास हॉपर्स के एग को डिस्ट्रॉय कर देंगे तो जिसकी वजह से हम इसको भी, पेस्ट को भी हम क्या कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, variation in time of planting and harvesting. देखिए बहुत बार क्या होता है, प्लांटिंग का समय और एग लेइंग पीरियड क्या होता है, सेम होता है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, उसको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, हम उसको क्या कर सकते हैं, आगे कर सकते हैं, अर्ली कर सकते हैं या फिर लेट कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि जो एग लेइंग पीरियड है, क्योंकि जो हमारा पेस्ट है वो न्यूट्रिशन कहाँ से लेगा, हमारे प्लांट से ही लेगा। अब वो वहाँ पर है ही नहीं या उस पर्टिकुलर स्टेज ही नहीं है तो वो कैसे ले पाएगा, वो वहीं के वहीं मर जाएगा, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास ट्रैप क्रॉप, ठीक है। ट्रैप क्रॉप भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपने देखा होगा और ये एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। देखिए क्या होता है कि जैसे हमने कॉटन की फील्ड में क्या करते हैं, हम ओकरा की क्रॉप लगा देते हैं, तो जो भी रेड कॉटन बग है वो किसके पास आएगा, इस ओकरा की क्रॉप पर आएगा, जिसकी वजह से हमारी कॉटन की क्रॉप क्या है, बच जाएगी। वैसे ही हम टमाटो या कुकुम्बर की फील्ड में क्या लगा देते हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया है, है ना, टमाटो और कुकुम्बर की फील्ड में हमने मैरीगोल्ड लगा दिया, तो वो क्या करता है, मैरीगोल्ड की जो क्रॉप रहती है वो, है ना, टमाटो फ्रूट बोरर को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा, जिससे कि टमाटो की क्रॉप पूरी तरीके से बच जाती है। तो इस तरीके से भी हम पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद प्रूनिंग, थिनिंग से भी हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। जब हम उसको काट देते हैं, उसकी प्रॉपर प्रूनिंग कर देंगे, तो अगर उसके ऊपर कोई पेस्ट है तो वो भी क्या हो जाएगा, मर जाएगा। उसके बाद मिक्स्ड क्रॉपिंग करके भी हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। अब मिक्स्ड क्रॉपिंग करने से हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, देखिए सपोज हमने क्या करा है, पहले एक बार ज्वार लगा दिया, फिर बाजरा, है ना, ज्वार लगा दिया फिर बाजरा, फिर ज्वार फिर बाजरा, ठीक है। अब जिस पेस्ट ने ज्वार को अटैक किया है, ठीक है, उसके बाद हमने बाजरा लगा दिया, वो पेस्ट बाजरा को अटैक नहीं करता है, तो इनके बीच में क्या हो गया, डिस्टेंस बढ़ गया। अब डिस्टेंस बढ़ गया तो अटैक करने के चांसेस भी क्या हुए, कम हो गए। यहाँ पे ख़त्म नहीं हुए, अटैक करने के चांसेस भी कम हुए। इस तरीके से हमने उसको क्या किया, हमने उसको मैनेज कर लिया। ओके, तो ये भी एक तरीका होता है। उसके बाद यूज़ ऑफ रेजिस्टेंट वेराइटीज़, ये तो बहुत ही ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला मेथड है। हम क्या करते हैं, पेस्ट की रेजिस्टेंट वैरायटी लगाते हैं। जैसे एप्पल की वूली एफिड से रेजिस्टेंट वैरायटी कौन सी है, विंटर मेजिटीन। ग्रेप की फाइलोक्सेरा से कौन सी वैरायटी है पेस्ट रेजिस्टेंट, अमेरिकन वैरायटी से। तो ये वैरायटीज आपको याद रखना है क्योंकि इस वैरायटी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। स्पेशली एप्पल की विंटर मेजिटीन वैरायटी, ग्रेप की अमेरिकन वैरायटी, है ना। तो ये वैरायटीज को भी एक बार आपको देखना है। तो ये भी हमने देखी Cultural Method.
अब हम डिस्कस करेंगे कि Mechanical Method के थ्रू हम पेस्ट की पॉपुलेशन को किस तरह रिड्यूस या कंट्रोल कर सकते हैं। बट क्वेश्चन is कि Mechanical Method क्या होता है। देखिए, जब भी हम किसी मैकेनिकल डिवाइस के थ्रू पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं, रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं, तो उसे हम कहते हैं Mechanical Method. अब हम आगे देखेंगे कि मैकेनिकल मेथड्स में कौन-कौन से डिवाइस आते हैं। ओके, तो अगर हम डिवाइस की बात करें तो Mechanical Method में सबसे पहले आता है हैंड कलेक्शन ऑफ इंसेक्ट। देखिए, जब भी हम बड़े-बड़े इंसेक्ट्स को क्या करते हैं, कभी-कभी हाथ से ही पकड़ लेते हैं, हाथ से पकड़ने की कोशिश करते हैं, तो उसे हम कहते हैं हैंड कलेक्शन ऑफ इंसेक्ट। अब इसमें कौन-कौन से आते हैं, जैसे sugar cane top borer, hairy caterpillar, pyrilla, grubs of mustard sawfly, मतलब जो भी बड़े-बड़े इंसेक्ट रहेंगे। देखिए जैसे यहाँ पर पकड़े हैं। नेक्स्ट आता है हैंड नेट्स। देखिए हैंड नेट्स के थ्रू हम क्या करते हैं, जितने भी फ्लाइंग इंसेक्ट होते हैं ना, उनको पकड़ने की कोशिश करते हैं। जैसे क्या होता है, grasshoppers, jassids, bugs, pyrilla and moth, तो वो क्या होता है, इजीली इस ट्रैप में आ जाते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, हैंड नेट्स। तो ये बात करी हमने हैंड कलेक्शन और हैंड इंसेक्ट की। अब हम बात करते हैं मैकेनिकल बैरियर। देखिए बैरियर का मतलब ही समझ में आता है कि हम क्या करते हैं, बैरियर लगा देते हैं। अब बैरियर लगा देंगे तो क्या करते हैं, उनके जो मूवमेंट है वो बढ़ नहीं पाएगा, वो एक ही जगह रुक जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारी जो फील्ड है वो पेस्ट पॉपुलेशन के अटैक से बच जाएगी। सबसे पहले इसमें आता है ट्री बेंडिंग। देखिए ट्री बेंडिंग नाम से ही समझ में आ रहा है कि हमने ट्री में क्या लगा दिया, एक बैंड लगा दिया, एडहेसिव स्टिकी बैंड लगा दिया। अब जब हम इसमें स्टिकी बैंड लगा देते हैं तो जो पेस्ट है, है ना, वो कहाँ जब वो ऊपर जा रहे होंगे तो वो स्टिकी बैंड पे क्या हो जाएंगे, चिपक जाएंगे और फिर वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे, जिससे कि क्या हमारे जो प्लांट है उस पर कोई भी पेस्ट पॉपुलेशन अटैक नहीं कर पाएगा। इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या होता है, मैंगो मिलीबग। हम क्या करते हैं, मैंगो के ट्री पे इस तरह से एडहेसिव ट्रैप लगा देते हैं या स्टिकी बैंड लगा देते हैं, जिसकी वजह से मैंगो मिलीबग क्या होता है, वो यहीं पे जाके स्टिक हो जाता है और आगे जो हमारे ट्री को बिल्कुल भी अटैक नहीं कर पाता है, क्योंकि वो यहीं रुक जाएगा ना। हमने क्या लगा दिया, एक बैरियर लगा दिया, वो आगे मूवमेंट नहीं कर पाया। ठीक है, नेक्स्ट है फेंसिंग। देखिए फेंसिंग क्या करते हैं, जितने भी ऐसे इंसेक्ट या जैसे पेस्ट होते हैं जो क्रॉलिंग करते हैं, ठीक है, मूव करते हैं एक वॉल से दूसरी वॉल के थ्रू, तो हम वहाँ क्या लगा देते हैं, फेंसिंग लगा देते हैं, तो वो वहीं पे अटक जाते हैं, जिसकी वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं। थर्ड वन is trenching. देखिए ट्रेंचिंग में क्या करते हैं, हम डीप फरोज बना देते हैं, तो जितने भी क्रॉलिंग करने वाले इंसेक्ट होते हैं ना, वो क्या करते हैं, अब वो क्रॉलिंग करके, अब वो कूद के तो इधर से उधर जाएंगे नहीं, वो तो क्रॉलिंग करेंगे, तो हमने यहीं पे डीप फरोज बना दिया है ना, तो उनका जो मूवमेंट है वो यहीं पे हो जाता है स्टॉप, और जिसकी वजह से हमारी फील्ड क्या होती है, बच जाती है। उसके बाद कुछ और टाइप के बैरियर्स भी होते हैं, जैसे पेपर और मुस्लिन बैग से हम क्या करते हैं, फ्रूट को पूरी तरीके से कवर कर देते हैं, जिसकी वजह से जितनी भी फ्रूट फ्लाइज, अनार, अनार बटरफ्लाई उसको अटैक नहीं कर पाती है। तो ये भी हमने बात करी मैकेनिकल बैरियर्स की। अब हम बात करते हैं मैकेनिकल ट्रैप की। देखिए हम जानते हैं ट्रैप का क्या मतलब होता है। ट्रैप का मतलब होता है एक जाल, ठीक है। उसमें क्या होता है, हमें कि ऐसा जाल बना देते हैं जिसकी वजह से जितने भी पेस्ट है, इंसेक्ट है, वो आके क्या होते हैं उसमें अटक जाते हैं और अपने फील्ड पे अटैक नहीं कर पाते। तो इसमें सबसे पहले आता है एडहेसिव ट्रैप। नाम से ही समझ में आ रहा है एडहेसिव मतलब क्या होता है, एक एडहेसिव गमी ट्रैप होता है। हम क्या करते हैं, हमारे फील्ड के बीच में वो लगा देते हैं। अब जब हम उसको लगा देते हैं और उस, वो कैसा कलर का होता है, येलो कलर का होता है, याद रखिएगा इसको, ठीक है। इसको येलो ट्रैप भी बोलते हैं। तो इसमें क्या करते हैं, जितने भी छोटे छोटे फ्लाई करने वाले इंसेक्ट होते हैं ना, वो यहीं पे आके चिपक जाते हैं और फिर वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो जैसे क्या करते हैं, अगर इतना बड़ा हमारी फील्ड है तो हम उसको हर थोड़ी डिस्टेंस पे क्या करते हैं, एडहेसिव ट्रैप लगा देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जितने भी छोटे वाले फ्लाइंग इंसेक्ट होते हैं ना, याद रखिएगा यहाँ बड़े की नहीं है, छोटे फ्लाइंग इंसेक्ट उस पर आके चिपक जाते हैं और आगे नहीं बढ़ पाते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा होपर डजर्ट्स और अदर डजर्ट्स। देखिए डजर्ट्स क्या होते हैं, देखिए यहाँ पे जब प्लोइंग करते वक्त क्या लगाते हैं हम, प्लोइंग मशीन में कैसे जाल टाइप लगा देते हैं कि जैसे ही वो मशीन आगे बढ़ी, जो छोटे-छोटे इंसेक्ट जो हमारी फील्ड में से निकलेंगे, सॉइल में से निकलेंगे, वो क्या आते हैं वहाँ पे अटक जाते हैं और वहीं पर मर जाते हैं, जिसकी वजह से वो अटैक करने, अटैक नहीं कर पाते, ठीक है। उसके बाद कुछ और टाइप के ट्रैप्स आते हैं, जैसे फेरोमोन ट्रैप, जो मोथ्स के लिए स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है।
मोथ स्पीशीज़ के लिए स्पेसिफिक होते हैं। उसके बाद स्टिकी ट्रैप, तो उसमें थ्रिप्स और वाइट फ्लाइज के लिए होते हैं। सक्शन ट्रैप्स वाइट फ्लाइज के लिए होते हैं। Methyl eugenol trap fruit fly के लिए, water pan trap brown plant hoppers के लिए, pitfall trap ants, antlion grubs and other soil insects के लिए होते हैं। ठीक है, तो ये जो ट्रैप्स है ना, स्पेसिफिक ट्रैप्स आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन आपको स्पेसिफिक ट्रैप से ही पूछा जाएगा। ठीक है, तो आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट मेथड है हमारे पास फिजिकल मेथड। देखिए फिजिकल मेथड में हम क्या करते हैं, जितने भी फिजिकल फैक्टर्स हैं जैसे टेम्परेचर, लाइट, pH, जब हम इन सभी फिजिकल फैक्टर्स का यूज़ करते हैं पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए या रिड्यूस करने के लिए, तो उसे हम कहते हैं फिजिकल मेथड। तो आगे हम देखेंगे कि हम फिजिकल मेथड में कौन-कौन से फिजिकल फैक्टर्स को यूज़ करते हैं। देखिए सबसे पहले physical control में आता है यूज़ ऑफ टेम्परेचर। देखिए यूज़ ऑफ टेम्परेचर में क्या करते हैं हम, आर्टिफिशियल हीटिंग या कूलिंग करते हैं पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। अब इसमें दो चीज़ आती है, एक लो टेम्परेचर, दूसरा हाई टेम्परेचर। लो टेम्परेचर कितना होता है, जब हम 40 से 60 डिग्री फ़ारेनहाइट देते हैं तो इसमें क्या होता है, पेस्ट मेनली क्या होता है, इनएक्टिव फॉर्म में चले जाते हैं। याद रखिएगा जब भी हम ठंडा टेम्परेचर देंगे ना तो वो मरते नहीं है, वो अपने इनएक्टिव फॉर्म में चले जाते हैं। पर जब भी हमने हाई टेम्परेचर दिया उस समय में क्या करते हैं, पेस्ट मर जाते हैं। ठीक है, वो अपने आप को ज़्यादा सर्वाइव और नहीं कर पाते हैं। ठीक है, हम देखते ही हैं कि जब भी गेहूँ होते हैं या सीरियल्स क्रॉप होती है, उनके हार्वेस्टिंग के बाद हम क्या उनको सुखाते हैं, सन ड्राई करते हैं, या कि इसमें जो भी स्टोरेज पेस्ट हो वो क्या हो जाए, मर जाए। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है सन ड्राइंग करते हैं हम स्टोर्ड प्रोडक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए, विप राइस विपटेड निमेटोड्स को कंट्रोल करने के लिए हम हॉट वाटर ट्रीटमेंट करते हैं, लोकस्ट के अगेंस्ट हम फ्लेम थ्रोवर का यूज़ करते हैं, और फ्रूट फ्लाइज को कंट्रोल करने के लिए हम उसको काय में रखते हैं, अपने वेजिटेबल्स को कोल्ड स्टोरेज में रखते हैं। ठीक है, तो ये हमने बात करी यूज़ ऑफ टेम्परेचर की। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर। देखिए ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हम जानते हैं कि जितनी ज़्यादा ह्यूमिडिटी, जितना ज़्यादा मॉइस्चर, पेस्ट की पॉपुलेशन उतनी ही ज़्यादा होती है। ठीक है, हम जानते हैं कि जहाँ भी स्टैंडिंग वाटर होता है या मार्शी लैंड होते हैं वहाँ पे मस्क्यूटो अपने आप को बहुत जल्दी क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, वो जो भी मार्शी लैंड है स्टैंडिंग वाटर में प्रॉपर ड्रेनेज कर देना चाहिए, ताकि इन मस्क्यूटो की पॉपुलेशन को हम वही कंट्रोल कर सकते हैं, है ना। सेकेंड, हम जानते हैं कि राइस की फील्ड में हम क्या करते हैं, बार बार हमको क्या करना चाहिए, अल्टरनेट ड्राई और वेट करना चाहिए, ताकि हम ब्राउन प्लांट हॉपर के अटैक से बच सकें। हमको जो सीड्स है उसको प्रॉपर तरीके से ड्राई करना चाहिए, ठीक है, पूरी तरीके से अच्छे से सुखाना चाहिए ताकि उसमें इंसेक्ट का डेवलपमेंट नहीं कर पाए। देखिए अगर हम जानते हैं अगर थोड़ा भी सीड में मॉइस्चर रह जाता है ना तो वहाँ इंसेक्ट या पेस्ट अपना अपने आप को ईजिली क्या करते हैं, वहाँ पे रिप्रोड्यूस कर लेते हैं। उसके बाद हमको जहाँ भी कटवर्म्स और टर्माइट्स हो तो वहाँ पे प्रॉपर तरीके से फ्लडिंग कर देना चाहिए ताकि वो उसमें बह जाते हैं, है ना। तो इसके थ्रू भी, ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर के थ्रू भी हम क्या करते हैं, पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा लाइट। देखिए लाइट का भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इंसेक्ट को कंट्रोल करने में। अब आप पूछेंगे कि कैसे यूज़ किया जाता है, तो देखिए बहुत सारे इंसेक्ट पेस्ट ऐसे होते हैं जो लाइट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। ऐसे पेस्ट को हम क्या बोलते हैं, फोटोट्रॉपिक इंसेक्ट बोलते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे लाइट लगा देंगे, यूवी लैंप लगा देंगे, इंफ्रारेड लाइट का यूज़ करेंगे ताकि जो भी पेस्ट उसके पास आएगा वो मर जाएगा। बहुत सारी कंट्रीज़ में फ्लाइंग मोथ को किल करने के लिए यूवी लैंप का यूज़ किया जाता है, ठीक है। जितनी भी हम स्टोरेज के लिए जो भी ग्रेन्स होने वाले ना, उसको हम इंफ्रारेड लाइट से ट्रीट करते हैं ताकि अगर उसमें कोई इंसेक्ट पेस्ट हो तो वो वहीं पर मर जाए, ठीक है। फील्ड्स में हम क्या करते हैं, इंफ्रारेड लाइट लगा लेते हैं या फिर स्टोरेज गोडाउन में हम इंफ्रारेड लाइट लगा लेते हैं ताकि इंडियन मील मोथ की उससे क्या होती है, फर्टिलिटी रिड्यूस हो जाती है, तो वो आगे अपनी पॉपुलेशन को नहीं बढ़ा सकते हैं। साथ में एक लाइट ट्रैप भी होता है। देखिए ये लाइट ट्रैप क्या होता है, ये एक ऐसा कुछ ऐसा एक डिवाइस होती है, ठीक है। तो जितने भी फोटोट्रॉपिक इंसेक्ट होंगे ना, वो उसकी तरफ क्या आते हैं, उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और नीचे ये जो आपको दिख रहा है स्पेस, इसमें क्या होता है, केरोसिनाइज्ड वाटर होता है कि वो क्या आते हैं, इसकी तरफ आते हैं, अट्रैक्ट करते हैं और इसमें चले जाते हैं केरोसिनाइज्ड वाटर में, और फिर क्या होता है, वो मर जाते हैं। तो इसको है ना मैं मोस्टली क्या करते हैं, फील्ड में लगाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा साउंड। देखिए साउंड का भी यूज़ किया जाता है इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। कनाडा में इलेक्ट्रिक फ्लैश गन का यूज़ किया जाता है मेल मस्क्यूटोज को स्टेराइल करने के लिए। अब उनको स्टेराइल कर दिया तो वो आगे तो अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाएंगे ही नहीं। तो यह भी हमने देखा कि फिजिकल फैक्टर्स के थ्रू हम किस तरह से पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं।
नेक्स्ट मेथड आती है हमारे पास Biological Method, कि किस तरीके से हम natural enemies, parasites, predators, parasitoids के थ्रू पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। अब हम आगे देखेंगे कि Biological Method में क्या-क्या आता है। तो सबसे पहले आता है कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल एनिमीज़। हम जानते हैं हर स्पीशीज़ की अपनी नेचुरल एनिमीज़ होती है। अगर हम पेस्ट पॉपुलेशन के नेचुरल एनिमीज़ को कंजर्व करके रखें तो हमें उन्हें कंट्रोल करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। क्यों? क्योंकि एनिमीज़ ही उनको क्या कर लेंगे, कंट्रोल कर लेंगे। सेकेंड है for release parasites and parasitoids. क्या होता है कि एक पर्टिकुलर
इंसेक्ट होता है उनके कोई पैरासाइट्स होते हैं या उनके पैरासिटॉइड्स होते हैं, जब हम उनको रिलीज़ कर देते हैं, स्पेसिफिक पैरासाइट्स या पैरासिटॉइड्स को रिलीज़ कर देते हैं, तो वो उनको क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं या उनको मार देते हैं, है ना। नेक्स्ट हम देखेंगे कि पैरासिटॉइड्स, प्राइमरी पैरासाइट ये होता क्या है। तो देखिए ऐसे इंसेक्ट जो दूसरे इंसेक्ट पर अपनी लाइफ बिताएं या ऐसे इंसेक्ट जो किसी दूसरे इंसेक्ट के लिए एक पैरासाइट की तरह काम करे तो उसे हम कहते हैं पैरासिटॉइड, ठीक है। Tissue borer of sugar cane और राइस को कंट्रोल करने के लिए हम कौन से पैरासाइटॉइड को रिलीज करते हैं, वो है ट्राइकोग्रामा काइलोनिस और ट्राइकोग्रामा जैपोनिकम। नेक्स्ट टर्म है हमारे पास प्राइमरी पैरासाइट। तो जो फाइटोफेगस इंसेक्ट पर अटैक करे उसे कहते हैं प्राइमरी पैरासाइट। सेकेंड है हाइपर पैरासाइट। हाइपर पैरासाइट मतलब ऐसे पैरासाइट जो प्राइमरी पैरासाइट पर अटैक करे तो उसे कहते हैं हाइपर पैरासाइट या फिर secondary parasite. Third one is auto parasite. Auto parasite का मतलब होता है जो अपनी ही स्पीशीज के इंसेक्ट को खा जाए, ऑटो मतलब अपनी ही, ठीक है, तो उसे कहते हैं ऑटो पैरासाइट। कभी कभार क्या होता है, फीमेल अटैक करती है मेल पे या मेल अटैक करता है फीमेल पे, तो उसे हम कहते हैं ऑटो पैरासाइट। ये हमने सेकेंड मेथड देखी। दूसरा आता है यूज ऑफ माइक्रोबियल पैथोजन। अब माइक्रोबियल पैथोजन में क्या आ गया, जैसे हम बैक्टीरिया, वायरस, फंगस या प्रोटोजोआ, इन माइक्रोब ऑर्गेनिजम्स का यूज़ करते हैं इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए, तो उसे हम क्या कहते हैं, यूज़ ऑफ माइक्रोबियल पैथोजन। इसका सबसे पहले यूज़ किसने किया था, डी हेरेल ने यूज़ किया था। किसका, बैक्टीरिया का, कोकोबेलस एक्रीडियोरम, किसको कंट्रोल करने के लिए, लोकस्ट को कंट्रोल करने के लिए। उनको एग्जैक्ट मालूम नहीं था कि कंट्रोल होंगे, बट फिर भी इसका अच्छा रिजल्ट मिला, इसलिए उनको फादर ऑफ माइक्रोबियल कंट्रोल भी कहा जाता है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक तो बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस जो किसको कंट्रोल करता है, लेपिडोप्टेरस लार्वा को, पेक्टिनोफोरा गोसिपेला या फिर शुगर केन स्टेम बोरर को। और दूसरा है NPV that is nuclear polyhedrosis virus जो किसको कंट्रोल करने के लिए इंपॉर्टेंट है, स्पोडोप्टेरा ल्यूट्यूरा और हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। इसमें क्वेश्चन बनते ही है, इसको आपको बहुत अच्छे से याद होना ही चाहिए, ठीक है, आपको याद करना है, पढ़ना नहीं है, इसको याद करना है। और सेकंड की डी हेरल जो है वो कौन है, फादर ऑफ माइक्रोबियल कंट्रोल, उन्होंने किस पे काम किया था। नेक्स्ट आते हैं यूज ऑफ प्रीडेटर्स, ठीक है। देखिए पैरासाइट्स और प्रीडेटर्स में दो डिफरेंस है। देखिए प्रीडेटर्स क्या करते हैं, उसको पूरी तरह किल कर देते हैं, जैसे हम बोल सकते हैं लायन, ठीक है। लायन क्या काम करता है, एज अ प्रीडेट करता है, मतलब प्रे करता है वो किसी और का, है ना। लायन जैसे सपोज एक हमारी ऑक्स आ गई या कोई डियर है, उनको क्या करेगा, उनको पकड़ के खा जाएगा, उनको क्या कर देगा, किल कर देगा, उसे हम कहते हैं प्रीडेटर्स। और दूसरा होते हैं पैरासाइट्स। पैरासाइट्स का क्या मतलब होता है, पैरासाइट्स का मतलब होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म पर अपनी लाइफ को डिपेंड करे या उसको स्पेंड करे, तो उसे हम कहते हैं पैरासाइट्स। तो अभी तक हमने पैरासाइट और पैरासिटॉइड्स की बात करी थी, अब हम बात करते हैं प्रीडेटर्स की। ठीक है, तो इसका सबसे पहले कौन से प्रीडेटर का यूज़ किया था? वेडालिया बीटल का यूज़ किया गया था for the control of cottony cushion scale को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, अब इसमें भी दो इम्पॉर्टेंट है, एक तो citrus and grape vine mealybug insect का प्रीडेटर है क्रिप्टोलेमियस, और ब्राउन प्लांट होपर का प्रीडेटर है साइट्रोहाइनस। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद जो हमारा Biological control की इतनी ज़्यादा सबको इम्पोर्टेंस समझ में आई, तो उसकी वजह से ना उसका हेडक्वार्टर वगैरह बनाया गया। तो Commonwealth Institute of Biological Control ये कहाँ है? ट्रिनिदाद वेस्ट इंडीज़ में। तो ये अभी हमने बात की किसकी? Biological Method की। अब हम बात करते हैं होस्ट प्लांट रेजिस्टेंस मेथड की। ठीक है, नाम से ही समझ में आ रहा है कि होस्ट प्लांट क्या है, रेजिस्टेंस है पर्टिकुलर इंसेक्ट के लिए, तो उसे हम क्या कहते हैं? Host plant resistance method. देखिए होस्ट प्लांट रेजिस्टेंस मेथड को हम वेराइटल रेजिस्टेंस भी बोलते हैं। अब हम देखेंगे कि इसमें क्या-क्या मैकेनिज्म है जिसकी वजह से होस्ट प्लांट क्या है, रेजिस्टेंस है। तो सबसे पहले आता है नॉन प्रेफरेंस या एंटीजीनोसिस। देखिए जीनोस का क्या मतलब होता है, जेनोस का मतलब होता है गेस्ट। यहाँ पे बोल रहे हैं एंटीजीनोसिस मतलब गेस्ट आएंगे ही नहीं, या फिर प्लांट में कुछ ऐसे फिजियोलॉजिकल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स होते हैं जिसकी वजह से जो इंसेक्ट है उनको प्रेफर ही नहीं करते हैं। मतलब आप बोल सकते हो वो बहुत ज़्यादा अनअट्रैक्टिव दिखते हैं, अनस्यूटेबल होते हैं कि वो वहाँ पे इंसेक्ट जाते ही नहीं है। ठीक है, इसके एग्जाम्पल क्या है, देखिए कॉटन में ट्राइकोम्स होते हैं, है ना, तो उसकी वजह से वहाँ पर वाइट फ्लाई अटैक नहीं करती, है ना। सोरघम में ओपन पेनिकल होता है, तो वो किसको, हेलिकोवर्पा वहाँ पर सपोर्ट नहीं करता या वहाँ पे उसको प्रेफर नहीं करता कि भाई यहाँ पर हमें नहीं जाना। ठीक है, अब नेक्स्ट मैकेनिज्म है एंटीबायोसिस। एंटीबायोसिस का क्या मतलब होता है कि जब अगर वो होस्ट प्लांट के पास चले गए, उन्होंने उसको फीड कर लिया, तो उनको बहुत ही ज़्यादा एडवर्स इफेक्ट दिखने लगते हैं। ठीक है, मतलब वहाँ पे कुछ टॉक्सिक सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं या फिर उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन ही नहीं मिलता है, मतलब ऐसी कुछ कंडीशंस बन जाती है कि बोलते हैं कि यार अब हमें जाना ही नहीं, क्योंकि हमारा काम तो कुछ हो ही नहीं रहा है, हमें उल्टा असर मिल रहा है, हमको वहाँ पे टॉक्सिक कुछ जहर टाइप कुछ मिल रहा है या हमको न्यूट्रिशन ही नहीं मिल रहा है, तो उसे हम कहते हैं एंटीबायोसिस। अब देखिए कुछ केमिकल फैक्टर्स होते हैं, जैसे कॉटन में हम जानते हैं वो उसमें क्या होता है, गॉसिपियोल होता है, जो किसके लिए बुरा होता है, अमेरिकन बॉलवर्म के लिए, सिनिग्रीन एफिड्स के लिए। कुछ फिजिकल फैक्टर्स भी होते हैं जैसे thick cuticle, glandular hair, silica deposits और टाइट लीफ शीथ, जिसकी वजह से क्या जाते हैं वो वहाँ पर जाते ही नहीं है या अटैक नहीं करते हैं। तो दो टर्म बहुत एक जैसी होती है, याद रखिएगा। एक होता है एंटीजेनोसिस, जिसको हम नॉन प्रेफरेंस बोलते हैं, मतलब वो जाएंगे ही नहीं, ठीक है। दूसरा एंटीबायोसिस, एंटीबायोसिस मतलब कि वो खाने पर, है ना, फीडिंग करने के बाद बहुत ज़्यादा एडवर्स इफेक्ट शो करते हैं, इसलिए वहाँ पर वो अटैक नहीं करते, वो उनको नहीं जाते, है ना। तो अब हम नेक्स्ट देखते हैं टॉलरेंस के बारे में। टॉलरेंस तो हम जानते हैं कि टॉलरेंस का मतलब वो टॉलरेट कर लेते हैं, ठीक है। होस्ट प्लांट क्या करते हैं, उसको टॉलरेट कर लेते हैं और जो ज़्यादा लॉस है वो क्रिएट नहीं करते हैं। मतलब इंसेक्ट ने तो अटैक किया, ऐसा नहीं है कि इंसेक्ट पेस्ट ने अटैक नहीं किया, इंसेक्ट पेस्ट ने तो वो वहाँ पर जाके अटैक करता है, पर प्लांट क्या करते हैं, उसको टॉलरेट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे टॉलरेंट वेराइटीज आती हैं। नेक्स्ट आता है इकोलॉजिकल रेजिस्टेंस। इकोलॉजिकल रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि इन्वायरमेंट में कुछ टेम्पररी शिफ्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो पेस्ट है, जो इंसेक्ट है, वो प्लांट पर अटैक नहीं कर पाता, तो उसे हम कहते हैं इकोलॉजिकल रेजिस्टेंस। देखिए होस्ट प्लांट रेजिस्टेंस मेथड से तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टू द पॉइंट आपसे चीज़ें पूछी जाएगी और आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप प्रॉपर डेफिनेशंस लिखें, ओके। तो यहाँ से आप प्रॉपर डेफिनेशंस देख लीजिएगा और इसे आपको पता भी होना चाहिए। अब हम देखेंगे Behavioural Method के बारे में कि Behavioural Method से हम पेस्ट को किस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आते हैं फेरोमोन्स, ठीक है। तो फेरोमोन्स और एलिलोकेमिकल्स दो डिफरेंट टाइप्स के केमिकल होते हैं। क्या होते हैं वो अभी हम एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस करते हैं। देखिए सपोज एंट ने एक कोई केमिकल सिक्रीट किया, ठीक है, और इसके फिजियोलॉजिकल इफेक्ट या इसके इफेक्ट आपको किस पर दिखने पड़े, उसी स्पीशीज़ के दूसरे मेंबर, मतलब दूसरी एंट पे, तो उसे क्या कहते हैं हम, फेरोमोन। मतलब एक स्पीशीज़ ने उसको प्रोड्यूस किया, इसके इफेक्ट हमको किस पर दिखने लगे, उसी स्पीशीज़ के दूसरे मेंबर पे, तो उसे हम कहेंगे फेरोमोन। अब एलिलोकेमिकल्स क्या होता है कि ये प्रोड्यूस किसने किया, प्लांट ने, इफेक्ट किसको देखने को मिले, इंसेक्ट पर, तो उसे हम क्या कहते हैं, एलिलोकेमिकल। मतलब प्रोड्यूस तो इस स्पीशीज़ ने किया पर इफेक्ट दूसरी स्पीशीज़ पर देखने को मिले, तो उसे कहते हैं एलिलोकेमिकल्स, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब फेरोमोन्स के डिफरेंट टाइप होते हैं। तो सेक्स फेरोमोन तो हम जानते हैं कि जो मेल मोथ है वो सेक्स फेरोमोन रिलीज करता है किसको, फीमेल मोथ को अट्रैक्ट करने के लिए। नेक्स्ट है ट्रेल फेरोमोन। ट्रेल फेरोमोन क्या होता है, जो चींटियां हैं, जो आंट है, वो क्या करती है, ट्रेल फेरोमोन को रिलीज करती है ताकि जो दूसरी आंट है वो उसके वो उनको फॉलो करे, तो उसे कहते हैं हम ट्रेल फेरोमोन। उसके अलावा आता है एग्रीगेशन फेरोमोन और अलार्म फेरोमोन, ठीक है। अब बात करते हैं अगर एलिलो केमिकल्स की, तो हमने जाना कि अगर प्लांट प्रोड्यूस करता है तो उसके इफेक्ट हमको किस पर देखने को मिलते हैं, इंसेक्ट पर। तो ये भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है एलोमोन्स और दूसरा होता है कैरोमोन्स। अब हम देखते हैं कि एलोमोन्स और कैरोमोन्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले आता है एलोमोन्स। देखिए एलोमोन्स ऐसे केमिकल्स होते हैं जो प्लांट क्या करता है, सिक्रीट करता है। इसकी वजह से जो इंसेक्ट क्या होते हैं उससे दूर जाते हैं कि नहीं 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 प्लांट के पास नहीं आना। उनकी जो फीडिंग की या जो बोल सकते हैं बाइटिंग की, पियर्सिंग की, जो वो क्या होती है, वो धीरे धीरे इनिबिट होती है और वॉकिंग और फ्लाइंग की जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। मतलब प्लांट क्या करते हैं, इंसेक्ट को अपने से दूर भगाते हैं, तो उसे हम कहेंगे एलोमोन्स, दूर भगाना। और वहीं पे कैरोमोन्स ऐसे प्लांट केमिकल्स होते हैं जो वो इंसेक्ट को अपने पास बुलाते हैं कि आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अब वो बुलाते हैं तो क्या करते हैं, उनकी बाइटिंग, पियर्सिंग, कोलोनाइजेशन की प्रोसेस को भी क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो ऐसे केमिकल्स जो अपने से दूर भगाए, एलोमोन्स जो अपने पास बुलाए, वो होते हैं कैरोमोन्स। तो इस तरीके से भी पेस्ट को कंट्रोल किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट मेथड है हमारे पास Biotechnological Method, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट मेथड है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बीटी कॉटन, है ना। तो बीटी कॉटन पर तो हमने एक पूरा वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अब हम देखते हैं इसमें क्या-क्या आता है। तो इसमें आता है wide hybridization, somaclonal variability, transgenic plant या मेल स्टेराइल टेक्निक, है ना। तो सबसे पहले अगर हम वाइड हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो हम क्या करते हैं, वाइड हाइब्रिडाइजेशन में हम क्या करते हैं, जो रेजिस्टेंट जीन होते हैं ना, वो क्या करते हैं, एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज में ट्रांसफ़र कर देते हैं या एक वैरायटी से दूसरी वैरायटी में ट्रांसफ़र करते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, वाइड हाइब्रिडाइजेशन। सोमाक्लोनल वेरिएबिलिटी के थ्रू भी हम क्या करते हैं, रेजिस्टेंट जीन को दे देते हैं ताकि रेजिस्टेंट जीन बने, जिसकी वजह से पेस्ट के अटैक से हम बच जाए या पेस्ट के अटैक से कोई हमें फ़र्क नहीं पड़े। नेक्स्ट है हमारे पास ट्रांसजेनिक प्लांट। देखिए ट्रांसजेनिक प्लांट तो हम जानते ही हैं। ट्रांसजेनिक प्लांट क्या होता है कि हम किसी दूसरी स्पीशीज से दूसरे उससे हम उसमें क्या करते हैं, प्लांट में उस जीन को क्या कर देते हैं, उसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिसकी वजह से वो पर्टिकुलर इंसेक्ट के लिए कैसी हो जाती है, रेजिस्टेंट हो जाती है, फिर वो इंसेक्ट उस पर अटैक नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इसके कौन कौन से एग्जाम्पल है, BT endotoxin, protease inhibitor, amylase inhibitor और लेक्टिन एंजाइम्स, ठीक है।
नेक्स्ट मेथड है हमारे पास male sterile technique. Male sterile technique के थ्रू हम क्या करते हैं, जो मेल रहते हैं उनको ही स्टेराइल कर देते हैं। अगर हमने उनको ही स्टेराइल कर दिया तो वो आगे अपनी पॉपुलेशन बढ़ा पाएंगे क्या? नहीं बढ़ा पाएंगे। तो ये सारी मेथड्स आती है किसमें, हमारी बायो, Biotechnological Method में, जिसमें हम somaclonal variability, wide hybridization, transgenic plant और मेल स्टेराइल टेक्निक के थ्रू पेस्ट, अ, पॉपुलेशन को अटैक करने से कंट्रोल करते हैं। नेक्स्ट मेथड है हमारे पास रेगुलेटरी और लीगल मेथड। देखिए रेगुलेटरी या लीगल मेथड का मतलब क्या होता है, जब कोई लॉज होते हैं, जब कोई एक्ट होते हैं ताकि जो पेस्ट पॉपुलेशन है वो एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर पाए, या फिर हम बोल सकते हैं जब गवर्नमेंट इसमें अपना रोल प्ले करती है और लॉज बना देती है तो उसे हम कहते हैं रेगुलेटरी और लीगल मेथड। अब हम आगे देखेंगे कि इसमें क्या-क्या आता है। तो ये तो हम समझ ही गए कि Legal Control का क्या मतलब होता है कि जब गवर्नमेंट ऐसे लॉज बना देती है जिसकी वजह से पेस्ट एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए क्या हो सकता है, प्रिवेंट हो जाए, तो उसे हम कहते हैं रेगुलेटरी और Legal Control. अब कुछ पेस्ट ऐसे थे जो एक्सीडेंटली इंडिया में इंट्रोड्यूस हो गए थे, वो कौन से था, pink bollworm, cotton cushion scale, woolly aphid, woolly aphid of apple और सेंजोस स्केल। ठीक है, इसके बाद आता है हमारा DIPA act, destructive insect and pest act, जो आया था 1914 में, जो बहुत ही, वो मतलब बोल सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ये एक्ट क्या है, इस एक्ट के अकॉर्डिंग आप कोई भी जो भी आपका इन्फेक्टेड या आप बोल सकते हो अपना जो भी इन्फेक्टेड सीड वगैरह हो, इन्फेक्टेड आपकी वैरायटी हो, तो आप उसको एक जगह से दूसरी जगह स्टेट टू स्टेट ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं क्वारंटाइन की। देखिए क्वारंटाइन का मतलब हम जानते हैं, इसका मतलब होता है कि जो भी अगर हम क्या करते हैं, हम चीज़ बाहर से लाते हैं, इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं, तो उससे पहले क्या करते हैं, हम उसको आइसोलेशन में रखते हैं ताकि हम उसको देख पाए कि उसमें कोई डिसीज़ तो नहीं है। अगर उसमें कोई डिसीज़ होती है तो फिर हम उसको क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, फ्यूमिगेशन वगैरह जिसके थ्रू भी वो हुई है, फिर आप उसको कंट्रोल करोगे। उसके बाद हम फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट देते हैं और बोलते हैं कि हाँ अभी हमारी जो वैरायटी है, जो भी सीड वगैरह जो भी आपने भेजा है या जो भी आप लाए हो, वो एकदम क्या है, डिसीज़ फ्री है, पेस्ट फ्री है। ठीक है, तो इसके लिए मेनली दो एक्ट बनाए गए थे, 1914 में डिस्ट्रक्टिव इंसेक्ट पेस्ट एक्ट और 1968 में इंसेक्टिसाइड एक्ट, है ना। उसके बाद प्लांट क्वारंटाइन तो हम जानते हैं, जैसे एनिमल्स को क्वारंटाइन करते हैं वैसे ही प्लांट को भी क्वारंटाइन करेंगे, है ना, 3 वीक्स के लिए। उसके बाद डिफरेंट क्लासेस ऑफ क्वारंटाइन, इसमें डिफरेंट क्लासेस होती है। सबसे पहले आता है फॉरेन क्वारंटाइन। फॉरेन क्वारंटाइन का क्या मतलब होता है, जब हम एक कंट्री से दूसरी कंट्री पर लाने के लिए क्या कर देते हैं, लीगली रेस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं, प्रिवेंट कर देते हैं, तो उसे हम कहते हैं फॉरेन क्वारंटाइन। इसमें क्या होता है कि जब हम कहीं से ला रहे होते हैं या कहीं हमें देना होता है तो हमें फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है, ठीक है। ये सर्टिफिकेट ये प्रूव कर देता है कि आपके पास जो भी मटेरियल है वो पेस्ट और डिसीज़ फ्री होता है, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं फॉरेन क्वारंटाइन, जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री के लिए होता है। दूसरा होता है डोमेस्टिक क्वारंटाइन, जो कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट के लिए होता है, मतलब वो विद इन अ कंट्री की ही बात हम करते हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ लेजिस्लेशन बनाए गए हैं इफेक्टिव मेजर्स के लिए, है ना। उसके बाद कुछ लेजिस्लेशंस बनाए हैं एडल्टरेशन और मिसब्रांडिंग के लिए। उसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास कुछ आ, हम रेगुलेट करते हैं एक्टिविटीज़ को, जो भी पेस्ट कंट्रोल में एक्टिविटीज़ इंगेज्ड है। तो ये सारे लेजिस्लेशन है, लॉज है जो आ, हम बोल सकते हैं जो पेस्ट के कंट्रोल के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर ये लॉज नहीं होंगे ना तो पेस्ट की एक्टिविटीज़ या उसका पॉपुलेशन और बढ़ जाएगी और ये हमारे लिए क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव बन सकते हैं आगे जाके। तो ये अभी हमने देखी रेगुलेटरी और Legal Method. अब लास्ट में हम बात करते हैं Chemical Method. देखिए Integrated Pest Management में जो Chemical Method होती है ना वो हमेशा लास्ट में ही आती है कि सारी मेथड अप्लाई कर ली फिर भी हमारे पास कोई समाधान नहीं निकला, फिर भी पेस्ट है, तो फिर आप Chemical Method का यूज़ कर सकते हैं। अब Chemical Method में भी हमने इंसेक्टिसाइड को दो पार्ट में बांटा है, एक होता है नेचुरल और दूसरे होते हैं सिंथेटिक। नेचुरल में दो टाइप के होते हैं, प्लांट बेस्ड होते हैं और मिनरल्स ऑयल होते हैं। प्लांट बेस्ड में आते हैं पायरेथ्रम और एजेडिरेक्टिन। सिंथेटिक में दो है, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक। फिर ऑर्गेनिक के अलग अलग क्लासेस में हमने उसको डिफ्रेंशिएट किया है। आपको याद ये नहीं होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि ऑर्गेनोफॉस्फेट का एग्जाम्पल क्या है, कार्बामेट का एग्जाम्पल क्या है, क्योंकि वो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि बताइए डाइक्लोरोवॉस, तो वो भी जानते हैं कि केमिकल इंसेक्टिसाइड है, पर वो कौन सा है, वो ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक है। अब इसमें भी डीप में चले जाते हैं, ऑर्गेनोफॉस्फेट है, कार्बामेट है कि पायरेथ्रॉइड है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको कार्बामेट में आपसे पूछा जाता है ये बेंडियोकार्ब और कार्बारिल, ठीक है। पायरेथ्रॉइड्स में आपको पता होना चाहिए डाई डेल्टा मेथ्रीन के बारे में, प्रीमेथ्रीन के बारे में, ये सब आपको पता होना चाहिए। उसके बाद अगर हम ऑर्गेनोक्लोरीन्स की बात करें तो ये डीडीटी और बीएचसी होते हैं जो अभी बैन हो चुके हैं, अब इसका यूज़ नहीं होता है क्योंकि इसके रेसिडुअल इफेक्ट बहुत ज़्यादा देखे गए थे। इसके इफेक्ट ह्यूमन हेल्थ पे भी थे, इसके इफेक्ट बर्ड्स पे भी देखे गए थे, जिसकी वजह से इनको बैन कर दिया गया। बट यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि डीडीटी और बीएचसी क्या है? वो ऑर्गेनोक्लोरिन्स है, फॉस्फेट है, कार्बामेट है। तो आपको पता होना चाहिए कि डीडीटी और बीएचसी क्या होते हैं, ऑर्गेनोक्लोरिन्स होते हैं, ठीक है। तो डीडीटी और बीएचसी का फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको इसका फुल फॉर्म पता होगा ना तो फिर आप इजीली बता दोगे कि वो क्या है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि Chemical Method में वो क्वेश्चन किस तरीके से पूछते हैं, है ना। हमें पता तो है कि Chemical Method क्या है, पर हमें ये पता होना चाहिए क्वेश्चन कैसा आएगा। ओके, तो आज हम हमारी वीडियो को यही ख़त्म करते हैं। अगर आप ये pdf चाहते हैं तो इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, ठीक है। आई होप आपको वीडियो हमारा पसंद आया होगा और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। तो फ्रेंड्स, फिर भी अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, क्वेरीज हो, क्वेश्चंस हो, तो आप हमें यूट्यूब पर कमेंट करके बता सकते हैं, हम उसका जल्द ही आंसर करेंगे। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। साथ ही आप हमारे इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। हमारी वेबसाइट भी है tgagri डॉट कॉम करके, जहां आपको एग्रीकल्चर का सभी मैटर बहुत ही अरेंज्ड मैनर में मिलेगा, आपको ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप जाइए और ज़रूर वहां पे देखिए। अगर आपको हमसे डायरेक्टली जुड़ना है तो वेबसाइट में जाके हमारे पास, हमने वहाँ पर सब कुछ ऐसा फॉर्म बना के रखा है, आप वहाँ से हमें ईमेल कर सकते हैं, जिसके रिप्लाई हम देते हैं, ठीक है। तो हम इस वीडियो को यही ख़त्म करते हैं, पर उससे पहले stay healthy and stay happy. Thank you.